नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा इस वीडियो में लेकर आई हूँ physicaleducation वाले स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 3 योग और जीवन शैली का सेकेंड पार्ट। दोस्तों, अगर आपने मेरा फर्स्ट पार्ट इस चैप्टर से रिलेटेड नहीं देखा है तो कृपया उस वीडियो को देख लें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, शुरू करते हैं अब आगे की बीमारियों के बारे में। कल हमने दो बीमारी और उन आसनों को पढ़ा जो उन बीमारियों को ठीक करते हैं, और वो दो बीमारी थी मोटापा और मधुमेह। आज हम पढ़ेंगे AASTHAMA के बारे में। AASTHAMA भी एक गंभीर बीमारी है जो कि श्वास नालियों से संबंधित है। यह श्वास नलिकाओं में सूजन कर देती है, जिससे वो बहुत ज़्यादा संवेदनशील हो जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा तीखी प्रतिक्रिया फिर वो देने लगती हैं। इससे क्या होता है कि फेफड़ों में हवा कम मात्रा में पहुंचती है और व्यक्ति को सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है। किन लक्षणों से हम पहचान सकते हैं कि सामने वाला व्यक्ति AASTHAMA की चपेट में है? सबसे पहले लगातार खांसी आना, दिल की धड़कन बढ़ जाना, सांस की रफ्तार बढ़ जाना, बेचैनी होना, सीने में जकड़न होना, थकावट होना, हाथ पैर कंधे पीठ में दर्द होना, ये सभी लक्षण किसके हैं? AASTHAMA के। अब AASTHAMA होने का कारण क्या है? तो धूल वाले क्षेत्र में रहना, धुआं, जैसे कि हम दिल्ली में रहते हैं, यहाँ तो हम धूल धुएं और वायु प्रदूषण से बच ही नहीं सकते, तो ऐसी जगहों में रहना, आनुवांशिकता भी एक कारण है, परागकण भी एक कारण है, जानवरों की त्वचा के बाल या पंख भी, अगर आप जानवरों के साथ रहते हैं, जैसे कुछ लोग बहुत ज़्यादा ऐसे कोई कोई को शौक होता है कि भाई खरगोश पाल लिया, कोई कोई मुर्गों के बीच, कोई कोई तो ऐसे कबूतर ही पाल लेता है, तो इस तरह से भी कुछ समस्या होती है, तो वो भी AASTHAMA का एक कारण हो जाता है। AASTHAMA से बचाव कैसे कर सकते हैं? तो इसको ख़त्म तो किया नहीं जा सकता, लेकिन इस पर नियंत्रण पाया जा सकता है, और किसके द्वारा? तो वो है हमारा सुखासन, चक्रासन, गोमुखासन, पर्वतासन, भुजंगासन, पश्चिमोत्तानासन और मच्छिंद्रासन। अगर हम इन 7 आसनों को नियमित रूप से करें तो हम AASTHAMA को नियंत्रित कर सकते हैं। अब बारी-बारी से पढ़ लेते हैं कि ये कैसे होते हैं। शुरू कर रहे हैं हम गोमुखासन से। तो गोमो-, गोमुखासन करते समय शरीर का जो आकार है वो गाय के मुख के समान हो जाता है, इस कारण इसको गोमुखासन कहते हैं और अंग्रेजी में द काउ फेस पोज कहा जाता है इसे। सबसे पहले इसकी पोज ही देख लेते हैं हम। ये देखिए, हमारे दोनों हाथों को पीछे कमर से हमने पकड़ा हुआ है और जो हमारी दोनों लेग्स हैं वो क्रॉस है बिल्कुल, और हम बना रहे हैं किसका, गाय का फेस। अब पढ़ लेते हैं, सुखासन और दंडासन में बैठ जाएं और फिर उसके बाद एक पैर को एक तरफ मोड़ लें और दूसरे पैर को दूसरी तरफ, यानी एक को दाईं तरफ और दूसरे को बाईं तरफ, और अपने जो हाथ हैं उनको एक दूसरे को ऐसे क्रॉस करके पकड़ लेना है पीछे से, और बन गया गोमुखासन। क्या फ़ायदा है? AASTHAMA से बचाव होगा, वजन को कम करेगा, शरीर को सुडौल बनाएगा, लचीला बनाएगा, आकर्षक बनाएगा, जो कि आजकल हर किसी को चाहिए। अब कब ना करें इस आसन को। यदि कंधे जाम हो तो इस आसन को बिल्कुल ना करें। किसी भी तरह का दर्द हो कंधे में, घुटने में, तो बिल्कुल ही ना करें। साइटिका हो तो, तो भी ना करें। कंधे पर किसी तरह की चोट है तो भी ना करें, और महिलाएं यदि प्रेग्नेंट हैं तो वो भी ना करें। सेकंड जो हमें लाभ दे रहा है किसमें, AASTHAMA में, वो है सुखासन। ये देखिए, सॉरी पर्वतासन, ये पर्वतासन है। बिल्कुल पर्वत की तरह चोटी बना के हमें बैठ जाना है, कमर को सीधा करके, जैसे पर्वत की चोटी होती है इस तरह से अपने हाथ ऊपर जा कर के आपस में दोनों हथेलियों को सटा करके जोड़ लेना है, कमर सीधे करके बैठ जाना है और अपनी दोनों लेग्स को क्रॉस कर लेना है। ये है पर्वतासन, ठीक है। इसको आप पद्मासन मुद्रा में भी बैठ के कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका क्या लाभ है? AASTHAMA की बीमारी के साथ साथ ये रक्त, रक्त भी आपका साफ करता है, आपका जो बॉयज़ हैं उनके जो सीना है उसको वो चौड़ा कर देता है, कंधों को मजबूती देता है, फेफड़े आपके स्वस्थ रहते हैं। और इसको कब ना करें, अगर आपके कलाइयों में दर्द है, कूल्हों में दर्द है या एड़ी में चोट लगी हुई है, रीढ़ की हड्डी में चोट है, तो इस आसन को ना करें। अब आपका तीसरा आसन है मत्स्यासन। इसके अंदर आपको क्या, अपने शरीर को मछली की शेप में बैठा लेना है। ये लो भाई, क्या है, आपके दोनों हाथ जो कि हथेली टच करेंगी फर्श को, और आ, वो आ, आपने रखने हैं अपने नितंब के नीचे, और अपने दोनों पैरों को ज़मीन की तरफ मोड़ना है, बिल्कुल सीधे करके, एड़ियाँ फर्श से टच ही हों, टच होंगी, और जो आपका फेस है वो बिल्कुल पीछे की तरफ ले जा करके उसको ज़मीन से मिला देना है और अपने कमर को ऊपर की तरफ उठा लेना है। ये वाला आसन कहलाएगा मच्छिंद्रासन, ठीक है। क्या लाभ देगा? दमे के रोगियों के लिए फ़ायदा है, AASTHAMA के रोगियों के लिए फ़ायदा है, सुख, शुद्ध रक्त का निर्माण और संचार ये करता है, मधुमेह पेट के रक-, रोग को दूर करता है, कब्ज़ को दूर रखता है, खांसी को दूर रखता है।
चेहरे और त्वचा को आकर्षक बनाता है। कब ना करें ये वाला आसन? किसी भी तरह का दर्द गर्दन में हो या कमर में हो तो ना करें। अगर आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम है, माइग्रेन जो कि एक सर दर्द की थोड़ी भयंकर सी अवस्था है, उसमें ना करें। महिलाएं अगर प्रेग्नेंट हैं तो ना करें। कमर दर्द है या ब्लड प्रेशर आपका बढ़ रहा है, कम हो रहा है तो ना करें। अब आ जाता है सबसे आरामदायक आसन, सुखासन योग। अपने पद्मासन मुद्रा में बैठ जाओ, कमर सीधी करो, अपना फेस आगे रखो और अपने दोनों हाथों को ऐसे दोनों उंगलियों को अंगूठे के साथ मिला लो। कौन सी उंगली को मिलाओगे? तर्जनी उंगली को। तर्जनी कौन सी होती है? पहली वाली उंगली। तो इस अवस्था में बैठ जाओ तो ये हो गया सुखासन। और ये भी आपको आराम करेगा किसमें? AASTHAMA में। इसके अलावा बहुत देर तक ध्यान अध्ययन करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों इसका AASTHAMA के साथ साथ एक और लाभ है, ये हमारी एकाग्रता को भी बढ़ाता है। साथ ही साथ कमर सीधी करके बैठने से पैरों में शक्ति आ जाती है, दर्द दूर हो जाते हैं। सावधानियां किस तरह की? अगर आपकी रीढ़ की हड्डी में किसी भी तरह की चोट है तो आप इस आसन को ना करें। अधिक लंबे समय तक ना बैठें अगर आपके घुटनों के जोड़ों में भी परेशानी है तो। अब हम बात कर लेते हैं चक्रासन की। चक्रासन क्या है? सबसे पहले हम इस चक्रासन को भी देख लेते हैं। ये देखिए, जिसको हम बोल देते हैं ना डी, डी बना लो, ब्रिज बना लो, तो ये हो गया हमारा चक्रासन। क्या करना है? दोनों पैर सीधे करते हुए कमर के बल लेट जाएं, फिर दोनों पैरों को घुटने से मोड़कर एड़ियों से नितंबों को स्पर्श करते हुए रखें, दोनों हाथों को मोड़कर कंधे के पीछे रखें और हाथों के पंजे अंदर की तरफ मोड़ लें और अपने शरीर को ऊपर उठा दें। तो दोस्तों आप में से जिनसे ये हो जाता है बहुत बढ़िया बात है, जिनसे नहीं होता वो प्रयास करते रहें। अब इसका फायदा क्या है? रक्त संचार में मदद करता है, मांसपेशियों में, हड्डियों में लचीलापन आता है, कमर के दर्द को दूर करता है, फेफड़ों में ऑक्सीजन अधिक मात्रा में जाने लगती है और शरीर की कार्य क्षमता बढ़ती है। तो आप सभी फिजिकल वालों को तो ये जरूर करना चाहिए। सावधानी, बार बार करें, अभ्यास करें, एक ही बार में करने की कोशिश ना करें। दोस्तों उच्च रक्तचाप क्या होता है? ये अभी हमारी चौथी बीमारी शुरू हो गई, जिसको हम हाई ब्लड प्रेशर भी बोल देते हैं। इससे तो लगभग सारी दुनिया परेशान है और जो थोड़ी बहुत बची है वो लो ब्लड प्रेशर से परेशान है। तो मतलब किसी का हाई है तो किसी का लो है।
चलो अब इसका कारण क्या है? जीवन शैली हमारी, जो कि बढ़ती उम्र हो सकती है हमारी इस बीमारी को लाने का कारण। हमारा जो आनुवंशिक है वो भी एक रीज़न हो सकता है। मोटे हो तब तो बिल्कुल ही है, और अगर तुम कुछ काम नहीं करते, कामचोर हो तो है। इसके अलावा अगर धूम्रपान करते हो तो, अल्कोहल, ज़्यादा नमक लेते हो, वसायुक्त यानी कि बहुत ज़्यादा बर्गर चाउमीन खाते हो और मानसिक तनाव लेते हो, मधुमेह वगैरह है, या फिर कोई महिला प्रेग्नेंट है तो भी उसको इस तरह की समस्या होती रहती हैं। तो ये सारे कारण थे किसके? हाई ब्लड प्रेशर के। अब प्रभाव क्या है? मतलब बीमारी तो है, अब नुकसान क्या कर रही है? हमारी जो धमनियां हैं, जो शिराएं हैं, उनका जो काम है वो धीरे धीरे स्लो हो जाती हैं। हृदय भी बहुत कम संकुचन करता है, जिससे क्या होता है, रक्त का थक्का जमने लगता है। रक्त का थक्का जमने लगता है तो क्या हो जाता है, हार्ट अटैक हो जाता है भाई। तो ये वाली समस्या कौन देता है हमें? High blood pressure. चलो अब बात करते हैं इससे आराम कैसे मिलता है। तो हमको इससे आराम मिलेगा अगर हम करेंगे ताड़ासन, पवन मुक्तासन, ब्रजासन, अर्धचंद्रा, अर्ध, अर्धचक्रासन, भुजंगासन और श्वासन। फिर से कितने आसन बता दिए? एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः आसन। बारी बारी से देख लेते हैं ताड़ासन क्या है। तो दोनों पैरों को मिलाकर तथा दोनों हथेलियों को बगल में रखकर सीधे खड़े हो जाएं। बिल्कुल ताड़ासन तो वही है ना जो हमने पहले भी देखा ये। इससे क्या होगा, और कुछ ब्लड प्रेशर का तो पता नहीं, पर हाइट पक्का बढ़ेगी। हाइट बढ़ाने के लिए ये वाला आसन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस आसन को एक से पाँच बार करना है। लाभ, शरीर में तेजी आती है, लंबाई बढ़ती है और प्रसव पीड़ा, प्रसव पीड़ा मतलब एक डिलीवरी वाला टाइम जो होता है प्रेग्नेंट महिलाओं में, उसके अंदर कमी आती है। लकवे में भी लाभ होता है, रक्तचाप ठीक रहता है। क्या सावधानियां रखें अगर आप बीमार हैं तो इस आसन को बिल्कुल ना करें। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम अर्धचक्रासन की। तो इसके अंदर क्या, दोनों पैरों को मिलाकर खड़े हो जाएं, हाथों को शरीर के आसपास रखें और एक बार देख लें इसकी मुद्रा। बस अपने शरीर को जितना पीछे झुका सकते हैं झुका लेना है, गर्दन को पीछे की तरफ झुका लेना है, अपने हाथों को कमर, अपने कमर को दोनों हाथों से पकड़ लेना है। और ये है आपका अर्धचक्रासन। इससे क्या होता है, कमर लचीली होती है, रीढ़ की हड्डी मजबूत होती है। अगर ब्लड प्रेशर हाई है तो उसमें वो सामान्य हो जाता है और इसके साथ साथ हाथ पैरों की मांसपेशियां भी मजबूत हो जाती हैं। सावधानियां क्या रखनी है, पीछे ये पीछे जब आप घूमोगे तो उस दौरान आपको अपने घुटने नहीं मोड़ने हैं बस। श्वासन, श्वासन क्या है, दोनों पैर सीधे करते हुए कमर के बल लेट जाएं सबसे पहले।
बस ये जो रात को सोने की सही मुद्रा है इसको बोल देते हैं श्वासन, जिसके अंदर हम अपने दोनों पैरों को खोल के और अपने दोनों हाथों को ऐसे बेड से लिटा करके जब सोते हैं, बिल्कुल जैसे मतलब बिल्कुल सीधा सो। इससे क्या होता है कि हाइट बढ़ती है। जब हम छोटे थे तो मम्मी हमको बोल रही होती थी अगर सीधा पैर फैला के सोओगे तो हाइट बढ़ेगी। तो ये वाली जो मुद्रा है वो है श्वासन की। क्या लाभ दे रही है ये हमको? संपूर्ण शरीर की कोशिकाओं, अंगों, रक्तवाहिनियों, नलियों, उच्च रक्तचाप, मस्तिष्क और शारीरिक तनाव को दूर करने में सक्षम है। शारीरिक और मानसिक थकावट दूर होती है, बिल्कुल होती है भाई, सोने के बाद तो हर तरह की थकावट दूर हो जाती है, लेकिन हमको सोना नहीं है, हमको आसन करना है, ठीक है। सावधानी क्या बरतनी है? श्वासन करने का स्थान शांत होना चाहिए और वहाँ पे प्रदूषण नहीं होना चाहिए और शोर नहीं होना चाहिए, तभी नींद आती है। पीठ दर्द हमारी पांचवी बीमारी। पीठ दर्द एक विश्व व्यापक समस्या है, आधुनिक जीवन शैली की देन है। जो बहुत ज़्यादा काम कर लेता है उसको भी पीठ दर्द, और जो दिन में कुछ काम नहीं करता उसको भी पीठ दर्द, जो मोटा है उसको भी पीठ दर्द, और बेचारा जो पतला है उसको भी पीठ दर्द। तो पीठ दर्द तो है ही है लगभग सभी को। अब इसका कारण क्या है? बुरी आदतें, बहुत ज़्यादा वजन होना शरीर में, बिल्कुल भी व्यायाम ना करना, बिल्कुल भी काम ना करना और शरीर में लचक ना होना, पीठ पर बहुत अधिक दबाव होना, ये सारे पीठ दर्द के कारण होते हैं। बच कैसे सकते हो इससे? कौन-कौन से आसन हमें बचाएंगे? तो ताड़ासन जो कि हमने पढ़ ही लिया, वक्रासन, शलभासन, भुजंगासन, अर्धमच्छेंद्रासन, ये सारा हमारा पीठ दर्द में आराम करते हैं और ये सारे आसन हमने दोस्तों ऊपर पढ़ रखे हैं। तो इस वजह से हमने पांचों बीमारियां पढ़ी। दो बीमारियां हमने इससे पहले वाले वीडियो में पढ़ी, कौन सी थी वो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और तीन बीमारियों को हमने इसमें पढ़ा है। दोस्तों आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। धन्यवाद दोस्तों।